Hello everyone, तो कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे channel JRM education hub पर। तो बच्चों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, और आज ये वीडियो जो है सिर्फ बच्चों के लिए नहीं है, उन सभी लोगों के लिए, उन सभी एडल्ट के लिए, उन सभी यूथ के लिए है जो इस वीडियो से रिलेटेड होंगे, ठीक है। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आजकल एक मुद्दा बहुत ज़्यादा viral हो रहा है, तो आज हम पढ़ाई से थोड़ा हटकर बात करने वाले हैं। ये टॉपिक है, जैसा कि आप सब लोगों ने थंबनेल पर भी देखा होगा और बोर्ड पर भी आप लोगों को देखने को मिल रहा होगा। आज हम बात, बात करने वाले हैं बहुत बड़ी कंट्रोवर्सी के बारे में, जो कि अभी आप लोगों ने सोशल मीडिया पे देखी होगी, यूट्यूब पे देखी होगी, इंस्टा, हर जगह आपको रील वगैरह देखने को मिल रही होंगी, ठीक है, और वीडियोस वगैरह देखने को मिल रही होंगी। और ये वीडियो है आपके sandeep maheshwari, जी हाँ, एक मोटिवेशनल स्पीकर, आप सभी लोग जानते हैं, भारत के बहुत बड़े मोटिवेशनल स्पीकर हैं, जिनका ना-, नाम लगभग सभी लोग जानते होंगे, सभी उन, उनसे रूबरू होंगे और सभी उनके बारे में जानते होंगे। और एक हैं बहुत बड़े बिजनेसमैन जिनका नाम है vivek bindra, जो कि एक बहुत बड़े यूट्यूबर भी हैं। दोनों बहुत बड़े यूट्यूबर हैं। आज हम इनकी कंट्रोवर्सी, कंट्रोवर्सी के बारे में पूरी बात करने वाले हैं कि आखिर क्या बात है, किस बात पर कंट्रोवर्सी हुई है और क्या मैटर है, पूरी डिटेल देंगे। तो इस वीडियो को देखने के लिए और इस मैटर को समझने के लिए वीडियो को लास्ट तक बने रहिएगा। और हाँ, अगर कंटेंट अच्छा लगे और आपको लगे कि मैं बताने वाला हूँ कौन सही है कौन गलत है, सब बताएंगे, तो सभी लोग लास्ट तक जरूर जा-, जाइएगा, लास्ट तक देख के जाइएगा। और हाँ, जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जितने वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक टाइम टू टाइम पहुंचते रहे, ठीक है। चलो चलिए तो शुरुआत करते हैं सभी लोग। तो आज हम बात करने वाले हैं sandeep maheshwari और vivek bindra जी की। देखिए, तो इनका एक इवेंट हुआ अभी sandeep maheshwari जी का, ठीक है। तो उस इवेंट में क्या हुआ, कुछ जो vivek bindra जी के, जिन्होंने उनके जो स्कीम है, जो कंपनी है, उसको ज्वाइन किया था, ठीक है, तो उनके कुछ जो वर्कर थे या फिर जो छोड़ चुके हैं, ठीक है, उसकी उनकी कंपनी को छोड़ चुके हैं, vivek bindra जी की कंपनी को छोड़ दिया, जिन स्टूडेंट्स कह सकते हो या यूथ कह सकते हो या फिर कुछ ऐसे लोग हैं जिन्होंने छोड़ दिया, वो sandeep maheshwari जी के आए थे, इनके कंटेस्ट में आए थे और इनके कह सकते हो कि इन्होंने जो रखा था अपना, जिनका जो चलते रहते हैं, ठीक है, उसमें आए थे, ठीक है। तो ये जब इनसे बात हुई तो ऐसे कुछ होते हैं ना, अपने अपने वो देते हैं, व्यू देते हैं। तो sandeep महेश maheshwari जी का जो प्रोग्राम होता है, जो भी यूट्यूब पर वीडियो वगैरह अपलोड होती है, ठीक है, या कंसेंट जो भी होते हैं, ठीक है, तो वो उसमें क्या बुलाया गया, vivek bindra जी के जो कुछ स्टूडेंट्स थे कह सकते हो आप, या vivek bindra जी के साथ में काम करने वाले कुछ लोग थे, और इन लोगों में कौन थे, यूथ, कौन, कुछ लड़के थे, ठीक है। तो जब पहुंचे वो बच्चे तो ये पूछते रहते हैं sandeep maheshwari जी, सबके अपना अपना व्यू लेते हैं उनसे। तो इन्होंने व्यू लिया तो कुछ लोगों ने ये बताया कि vivek bindra जी की, ऐसा बताया नहीं, ऐसा डायरेक्टली नहीं बोला, उन्होंने ये बताया कि एक बहुत बड़ी कंपनी है इंडिया की, ठीक है, जिस कंपनी में वो वर्क कर रहे थे, ठीक है, उनको ये बताया गया कि क्या बताया गया कि आप हमारे साथ आइए, ये चलाते हैं बड़ी कंपनी, बड़ा बिजनेस के नाम से, ठीक है। तो इन्होंने कहा बोला नहीं, उन्होंने नाम नहीं लिया, उन्होंने ये बताया स्टूडेंट्स ने, उन लोगों ने ये बताया, उन, उन यूथ ने ये बताया कि आप लोग हमारी कंपनी में आइए, ऐसा उनकी कंपनी कहती है, बड़ी कंपनी, और वो हमसे चार्ज करते हैं सिखाने का कि हम आपको बहुत बड़ा बिजनेस सिखाएंगे पचास हजार रुपये में। कितने में? पचास हजार रुपये में। अगर आपको पचास हजार हम आपसे ले रहे हैं, ये कंपनी दावा करती है, एक बहुत बड़ी कंपनी, ऐसा नाम नहीं लिया कि vivek bindra जी ऐसा, ठीक है, तो ठीक है, तो फिर लगभग पचास, तीस से पचास हजार रुपये चार्ज करते हैं और वो सिखाते हैं कि ये बता रहे थे कि हम सिखाएंगे आपको किस तरीके से आप महीने का दस लाख ग्यारह लाख कमा सकते हो, ठीक है। चलिए यहां तक बात चल रही थी। तो इन्होंने, sandeep maheshwari जी ने क्या कहा, संदीप जी ने यह कहा कि ऐसे जो लोग होते हैं जो बोल देते हैं कि हम आपको बहुत कुछ सिखाएंगे, तो उन लोगों ने ये बताया, इनने जो लोग थे वहां पर, जो बच्चे आए थे, जो स्टूडेंट्स थे, उन्होंने ये बताया कि हमें पचास हजार रुपये लेके हमसे, हमसे फिफ्टी थाउजेंड लेकर सिर्फ हमें ये बताया गया कि आपको हमारे प्रोडक्ट का सेल कैसे करना है, प्रोडक्ट की सेलिंग कैसे करनी है, और हमें उसमें कुछ भी नहीं सिखाया गया। तो वो कह रहे हैं कि ये हमारे जो पचास हजार रुपये लिया गया है ना, ये हमसे स्कैम किया गया है, हमारे साथ फ्रॉड किया गया है, और वो इस पैसे को लेकर हमसे ही पैसे लेते हैं और हमसे ही अपना प्रोडक्ट क्या करते हैं, सेलिंग करवाते हैं। तो ये उनके लिए स्कैम था, ठीक है, उन स्टूडेंट्स के लिए। उन लोगों ने ऐसा बताया, उस यूथ जो लड़के आए थे उन्होंने ऐसा बताया, ठीक है। चलिए यहां तक भी बात छोड़ देते हैं। जब ये बात नॉर्मल हुई, तो जब वीडियो अपलोड हुई तो उन्होंने किसी का नाम नहीं लिया था, sandeep maheshwari जी ने, ना किसी बॉय ने, ठीक है, ना किसी यूथ ने लिया था। लेकिन वो ये ना कि जो गलत करता है, देखो अब मैं बताऊं कौन सही है कौन गलत है, तो उसे लगता है कि मैं कह रहा हूं, तो ये ना कि चोर से अगर कहोगे ना, चा-, चार पांच लोग एक साथ बैठे हुए हैं और अगर आप कहोगे कि तुम में से चोर कौन है, तो चोर सबसे पहले उठ के ये कहेगा कि मैं चोर नहीं हूं। तो स-, लगता है ना उसको अंदर से कि मेरे बारे में नाम से पहले ही बोल दूं मैं कि मैं चोर नहीं हूं, तो लोगों का शक उस पर आ जाता है, क्योंकि हम डायरेक्टली तो कह नहीं रहे थे कि तू चोर है भाई, है ना। तो बात वही यहां पर अटक गई। vivek bindra जी ने फिर एक वीडियो बनाई sandeep maheshwari जी के लिए, और उन्होंने ये बताया नाम लेके डायरेक्टली कि हमारा ऐसा कुछ भी नहीं, हम ऐसा कुछ भी स्कैम नहीं करते हैं, आप आकर देखिए कि हम कि-, किस तरीके से वर्क करते हैं, कैसे बिजनेस बना कर देते हैं, वगैरह वगैरह। तो फिर संदीप जी ने एक वीडियो फिर अपलोड की और उसमें यह बताया कि आप जो बिजनेस करते हैं ना, उससे ऐसी बहुत सारी वीडियोस आपको देखने को यूट्यूब पर मिल जाएंगी जिसमें लोग ये कह रहे हैं कि आपने उन लोगों के साथ फ्रॉड किया है, उनसे पैसे लेके पचास हजार रुपए लेके तीस हजार रुपए लेके उनसे सिर्फ अपने प्रोडक्ट की सेलिंग करवाई है, और अगर वो लोग कंपनी छोड़ना चाहते हैं तो आप लोग ये कहते हैं कि हाँ, आप उनका कोई भी रिफंड नहीं करेंगे। जबकि, जबकि एक और बात बता दूं आप सभी को, जबकि vivek bindra जी बहुत सी वीडियोस में ये कह चुके हैं कि अगर मैं आपसे पचास हजार रुपए ले रहा हूं या तीस हजार रुपए जितने भी ले रहा हूं, ठीक है, और मैं अगर आपको पैसे दस लाख करके नहीं देता हूं, हर महीने अगर दस लाख कमाना नहीं सिखाता हूं तो मैं आपको रिफंड कर दूंगा। ये सिर्फ उन्होंने वीडियोस में कहा है, जबकि रियलिटी में वो किसी का रिफंड नहीं कर रहे हैं। ऐसा बहुत सी वीडियोस आपको यूट्यूब पर देखने को मिल जाएंगे, तो आप वहां जाकर देख सकते हैं। ठीक है, तो रियलिटी में बात करें कि ये बात किसकी कर रहे हैं, तो रियलिटी में एक स्कैम की बात हो रही है, और वो स्कैम है क्या? वो स्कैम है नेटवर्क मार्केटिंग कह लो, नेटवर्क मार्केटिंग कह लो, ठीक है, या फिर इसे हम बहुत से लोग किसके नाम से, एमएलएम के नाम से जानते हैं, ठीक है। और बहुत से ऐसी बहुत सी कंपनियां हैं, बहुत सारी, कुछ कह नहीं सकते, ठीक है, थाउजेंड्स कह लो, थाउजेंड्स ऐसी कंपनीज हैं। क्या कंपनीज हैं कि क्या करती हैं, जो पैसे लेकर प्रोडक्ट, पहले प्रोडक्ट आपको देंगी, ठीक है, और फिर आपसे ही अपने प्रोडक्ट की सेलिंग करवाएंगी, और फिर वो कहेंगे कि आपको बिजनेस बड़ा बना के देंगे। देखो होता क्या है रियलिटी में, आज हम बात करते हैं। होता यह है कि कोई भी कंपनी है, मान लो आपसे बीस हजार रुपए ले रही है, कितना ले रही है, या फाइव थाउजेंड। बहुत सी कंपनी ऐसी है जो पांच हजार दस हजार रुपए में आपको ज्वाइन करवा देती हैं, ठीक है, फिर आपसे कहती हैं आप बंदे जोड़ो, आया ना, कैसे, जैसे आप ज्वाइन हुए, यहां पर मेन आप है, वो आपसे कहेंगे, आपसे लिए उसने फाइव थाउजेंड रुपीज, कितने लिए, फाइव थाउजेंड, और जिसने आपको लगाया वो आपके अपर में होगा, है ना, वो आपका अपलाइन कहलाएगा। तो फाइव थाउजेंड में से आप जो आपके अपलाइन है ना, उसको लगभग लगभग मैं बता रहा हूं थाउजेंड रुपीज मिलेंगे आपके अपलाइन को। किसको? अपलाइन को आपके सिर्फ हजार रुपए मिलेंगे। बाकी का चार हजार जो है, बाकी जो फोर थाउजेंड है वो चला जाएगा किसके पास, कंपनी के पास। किसके पास? कंपनी के पास। तो ये वन थाउजेंड जो है ये आपको मिलेगा कमीशन के रूप में, ठीक है। बाकी कंपनी क्या करेगी कि जो आपके अपलाइन का भी अपलाइन है उसको भी थोड़ा बहुत डिस्ट्रीब्यूट कर देगा, इस तरीके थोड़ा थोड़ा, जबकि कंपनी लगभग अपने पास सेवेंटी परसेंट रखती है, बाकी वो तीस परसेंट सिर्फ डिस्ट्रीब्यूट करती है। ये नेटवर्क मार्केटिंग। वो क्या करेंगे, ठीक है चलो, अब वो कहेंगे कि अब अब आपको बिजनेस करना है ना, तो आप क्या करोगे कि जिस तरीके से हमने आपको मूर्ख बनाया है उस तरीके आपको भी दूसरों को मूर्ख बनाना। मूर्ख कैसे बनाना है देखेंगे। मूर्ख बनाना है आपको, मान लो एक और बंदा जोड़ दिया आपने, एक दूसरा यहां जोड़ दिया, आप इससे आपने पांच हजार रुपए लिए फाइव थाउजेंड, और इससे भी आपने फाइव थाउजेंड लिए, समझ आएगी नहीं, ठीक है। तो आपको यहां से थाउजेंड मिल जाएंगे और यहां से भी आपको थाउजेंड मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन लोग ये नहीं समझते कि कंपनी को कितने रुपए दिए हैं, वो चार हजार इसमें से कंपनी को मिलेगा, चार इसमें से आठ हजार तो यही मिलेगा आपको। अपलाइन को भी अगर वो हजार रुपए दे दे तो कंपनी को फिर भी सेवन थाउजेंड का प्रॉफिट है। इस तरीके से करते क्या है, कहते तो डायरेक्ट मार्केटिंग है, but direct marketing direct selling करते नहीं है, करते हैं लेकिन सिर्फ कंपनी अपना प्रॉफिट देखती है, कंपनी का प्रॉफिट होता है। ये कहते हैं अब अगर तुम छोड़ना चाहो कि अगर तुम्हें पसंद नहीं आ रहा, तो ये कहते हैं हम रिफंड नहीं करेंगे, हम रिफंड नहीं करेंगे। और रिफंड नहीं करेंगे इसका मतलब, अगर रिफंड नहीं कर रहे हैं इसका मतलब वो ये कहते हैं कि आप ऐसे ही लोगों को, दो चार लोगों को जोड़ लो और अपना वहां से पैसा निकाल लो, कमीशन ले लो, ठीक है। करेंगे क्या कि आप वो कहेंगे कि आप पांच पांच हजार वाले ही आपको पांच हजार रुपए लगे, पांच हजार वाला एक बंद, दो बंदे, दो तीन बंदे ले आओ, आपको हजार हजार हर जगह से मिल जाएंगे, तो आपके तीन चार हजार मिल जाएंगे। आपको चार बंदे ले आओ, आप चार बंदे, अब देखो, अब आप चार बंदों से तो अपना कमा लोगे इस फोर थाउजेंड बचा हुआ, और आप यहां से निकल लोगे। मतलब ये कि अगर आप निकलेंगे भी, अगर वहां से एग्जिट भी करेंगे तो भी आपको चार लोगों को मूर्ख बनाना है। मैं ये नहीं कह रहा नेटवर्क मार्केटिंग गलत है, देखो मैं बताऊंगा कि क्यों, कहां सही है और कहां गलत है। तो चार लोगों को अगर आप निकलना तो अपना अपना पैसा निकालने के लिए आप चार लोगों को मूर्ख बनाओगे, फिर वो फंसे रहेंगे, लेकिन आपका रिफंड नहीं मिलने वाला, आपको रिफंड नहीं मिलने वाला। होता क्या है नेटवर्क मार्केटिंग में, देखो बेटा, अगर हम कोई भी चीज दोस्तों, अगर हम कोई भी चीज दस रुपए की चीज है नेटवर्क मार्केट, देखो नॉर्मली दुकान से खरीद रहे हैं दस रुपए की चीज, आप जैसे ही किसी डायरेक्ट सेलिंग में एमएलएम में आएंगे, डायरेक्ट या फिर कह सकते हो नेटवर्क मार्केटिंग में आएंगे, आपको वो दस रुपए की चीज बेची जाएगी, आपको मैं बता रहा हूं डेढ़ सौ रुपए में। कितने रुपए में? डेढ़ सौ रुपए में बेची जाएगी। जो साबुन आपको दस रुपए में बीस रुपए में मिल सकती है, वही साबुन, क्वालिटी भी डिफरेंट नहीं, क्वालिटी और खराब ही हो सकती है बट अच्छी नहीं होगी, वही क्वालिटी आपको कितने में, डेढ़ सौ रुपए में मिलेगी। ठीक है, जो शैम्पू आपको पचास रुपए में मिलता होगा ना, वो आपको पांच सौ रुपए में देंगे, ये ढाई सौ रुपए में देंगे। तो एक बात बताओ, कंपनी प्रॉफिट डायरेक्टली कमा रही है आपसे। अब कहते हैं कि मर्सिडीज, हाँ बिल्कुल कभी खरीद सकते हैं, वो लोग खरीद सकते हैं जो एकदम ऊपर बैठे हुए हैं, जो कंपनी के एकदम ऑनर हैं, वो कमी, वो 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 मर्सिडीज नहीं, क्योंकि वो वो कई करोड़ों का बिजनेस कर लेते हैं इससे। ऐसा लगता है कि सबको फायदा हो, सबको फायदा नहीं, सिर्फ कंपनी को ज्यादा फायदा होता है। जो उसका ऑनर है, जो उसके मैनेज, मैनेजर है, उनको फायदा हो रहा है, जो ऊपर से देख रहे हैं, क्योंकि डायरेक्ट, वो डायरेक्टली क्या ले रहे हैं आपसे, प्रॉफिट ले रहे हैं, और आपका पैसा ही आप में डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, बाकी बचा हुआ अपना प्रॉफिट निकाल के बाकी जो थर्टी परसेंट या ट्वेंटी परसेंट पैसा है सिर्फ वो आपको डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, बाकी का सेवेंटी एट्टी परसेंट कंपनी अपने पास रखती है। ये नेटवर्क मार्केटिंग और जितनी भी डायरेक्ट सेलिंग मार्केटिंग है, या जितना भी कह सकते हो आप vivek bindra जी ऐसी कंपनी जो चला रहे हैं, उसमें यही हो रहा है। क्या हुआ कि आप अगर पचास हजार एक, एक बंदे से लिया, बहुत से लोगों ने ये यूट्यूब पर डाला है कि हम इस सुसाइड कर लेंगे, हमारा रिफंड वापस कर दो, लेकिन उनका रिफंड वापस नहीं किया गया, उनको रिफंड नहीं किया गया। फिफ्टी थाउजेंड लिया इन्होंने, ठीक है, वो कह रहे हैं कि हमें मान लो फिफ्टी थाउजेंड से हमें सौ रुपए का भी कुछ नहीं दिया गया, हमें ऐसा लगा कि हमने सौ रुपए का भी कुछ भी नहीं लिया, तो हमारे जो फिफ्टी थाउजेंड गए वो वेस्टेज हो गए। बहुत से लोगों ने कर्ज लेके कहीं से लेके कि हर महीने का दस लाख ग्यारह लाख कमाएंगे, और वो बेचारे फंस गए। ठीक है, तो यहां आप समझ सकते हो कि कौन सही है और कौन गलत है। यही बात sandeep maheshwari जी ने समझाई थी कि आखिर गलत कहां हो रहा है। मैं एक टीचर होने के नाते मैं ये नहीं कहूंगा कि बिजनेस करना गलत बात है, लेकिन मैं ये कहूंगा कि बिजनेस के नाम पर स्कैम करना गलत बात। अगर आप बिजनेस के नाम के बिजनेस के नाम पर स्कैम कर रहे हो, किसी के साथ, किसी के साथ गलत कर रहे हो, उससे सिर्फ प्रॉफिट अपने फायदे के लिए उसे पागल बना के उससे पैसे ले रहे हो, तो फिर वो गलत है, वो स्कैम है। और स्कैम जो है ना वो एक गुनाह है। समझ आया कि नहीं? इसके लिए आपके प्रति एक्शन लिया जा सकता है, क्योंकि आरबीआई और इंडियन गवर्नमेंट ये कहती है कि अगर आरबीआई और इंडियन गवर्नमेंट पता क्या कहती है, इंडियन गवर्नमेंट ये कहती है कि अगर तो बहुत सी कंपनी ऐसी होती है कि हम एग्रीमेंट लिखवा लेती हैं कि आप हमारी कंपनी को छोड़ नहीं सकते, लेकिन लॉ ये कहता है कि एग्रीमेंट भले ही कुछ भी हुआ हो, अगर आप कंपनी छोड़, एग्रीमेंट कुछ भी हुआ हो मैटर नहीं करता, मैटर करता है सिर्फ लॉ। जो लॉ में लिखा हुआ है कि आप किसी के साथ स्कैम नहीं कर सकते, चाहे एग्रीमेंट पर साइन करवा लो, चाहे कहीं से पेपर्स पर साइन करवा लो, वो लीगल नहीं माने जाएंगे, वो इलीगल है अगर लॉ में ऐसा लिखा हुआ है। अगर देखो लॉ क्या कहता है, वो ये कहता है कि अगर आप पचास रुपए का किसी को बिजनेस करवा रहे, पचास रुपए लेते हो और अगर उसे पचास रुपए का फायदा हो रहा है उस बिजनेस से, तो ये स्कैम नहीं है। लेकिन अगर आप किसी बंदे से पांच हजार रुपए ले रहे हो और उससे सिर्फ आप पचास रुपए का फायदा करवा रहे हो तो ये स्कैम है, क्योंकि उसे तो प्रॉफिट नहीं होना, लॉस में ही तो जा रहा है। और कंपनी देखो गवर्नमेंट का लॉ एक और बात कहता है, क्या कहता है वो, ये कहता है कि अगर आप पैसा लगा के, मान लो आपने लगा दिए फाइव थाउजेंड, कोई बात नहीं, आपने अगर फाइव थाउजेंड रुपीज लगा दिए, ठीक, फाइव थाउजेंड आपने लगा दिए, कोई बात नहीं, ठीक है, लेकिन अगर आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा है, ठीक है, सब सही तरीके से वर्क कर रहे हैं आप कंपनी में, ठीक है, कोशिश कर रहे हैं कि अच्छे, अच्छे से अच्छा परफॉर्मेंस दें कंपनी के साथ, ठीक है, आपको कोई प्रॉफिट नहीं होता, नहीं हो रहा है अभी तक। आपको प्रॉफिट कब होगा? जब आपने चार बंदे ऐड किए, फोर पर्सन्स ऐड किए। अगर चार पर्सन्स को ऐड करने के बाद आपको प्रॉफिट होता है तो ये स्कैम है। इसका मतलब ये कि कंपनी सिर्फ आपके द्वारा काम करने से उसमें से काट के आपको प्रॉफिट दे रही है। ऐसे तो आप चार लोगों को प्रॉफिट, अपना ही सामान बेच लो, इससे तो अच्छा ये है ना कि मार्केट से सामान लाओ, आप चार लोगों को बेच दो, आपको डायरेक्टली प्रॉफिट हो जाएगा। आप कंपनी क्यों ज्वाइन कर रहे हो? अगर आप चार लोगों को मूर्ख बनाकर पचास रुपए की चीज पांच सौ में बेचते हो, और इवन मैं बताऊं, मैंने भी नेटवर्क मार्केटिंग की है और मैंने भी कुछ ऐसी कंपनी ज्वाइन की थी जिनमें मुझे इसमें लॉस देखने को मिला, ठीक है, तो मुझे लगता है कि बहुत जगह क्या होता है, स्कैम होता है। यही sandeep maheshwari जी बता रहे थे जो इनको बुरी लग गई। मैं इनको बहुत अच्छा समझता था अभी फिलहाल तक, ठीक है, लेकिन ये स्कैम, ये पता चला कि बहुत से लोग इनकी वजह से परेशान हैं, तो मुझे थोड़ा सा vivek bindra जी का ये बिहेवियर ठीक नहीं लगा। नेक्स्ट बात करते हैं, ठीक है, मैं ये नहीं कह रहा कि संदीप जी हमेशा पहले से सही हैं, हो सकता है बहुत से मुद्दों पर गलत हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन अगर ये vivek bindra जी अगर सच में पचास हजार रुपए लेके अगर दस लाख का बिजनेस करवा रहे होते और किसी को प्रॉब्लम नहीं होती, उनका रिफंड लौट रहा होता, क्योंकि इन बहुत सी वीडियोस में इन्होंने बोला है कि हम रिफंड लौटाएंगे, आप यूट्यूब पर देख सकते हैं, बहुत सी वीडियोस में इन्होंने क्या किया है, इन्होंने बोला है, अनाउंस किया है कि हम रिफंड करेंगे, लेकिन नहीं दिया, तो ये स्कैम है, क्योंकि प्रॉफिट नहीं हो रहा और आप उसको, आप उसका रिफंड नहीं करो तो स्कैम है। यही बात संदीप जी ने कही, जो बात बुरी लग गई।
समझ आया कि नहीं? तो यहां बात होती है कि आप कौन सही है कौन गलत है, आप खुद डिसाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, एक और बात करते हैं कि जब इन्होंने वीडियो डाली तो बहुत सारी कंपनीज हैं इंडिया में, लगभग थाउजेंड्स, और कुछ बहुत बहुत बड़ी कंपनी है, उनके ऑनर भी बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, बहुत बड़े यूट्यूबर हैं, ठीक है, बहुत मोटिवेशनल स्पीकर भी हैं ऐसी कंपनीज के ऑनर, ऐसी कंपनीज के जो कह सकते हो आप अपर एम्प्लॉय हैं, ठीक है, बट उनका नाम नहीं लेना चाहता मैं, जो ऐसी कंपनी चला रहे हैं। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूं कि उनको दिक्कत नहीं हुई, उन्होंने कुछ भी ऐसा रिप्लाई नहीं किया, ये चुप बैठे रहते, कुछ इन्हें टांग अड़ाने की जरूरत ही नहीं थी। अगर वो कह रहे थे कोई कंपनी ऐसी है जो स्कैम करती है, तो इन्होंने टांग क्यों अड़ाई इस बात में? पहली बात तो अगर ये टांग अड़ा रहे इसका मतलब इन्होंने गलत किया है। मेरी बात से अगर एग्री हैं तो कमेंट में बताइए कि हाँ मेरी बात से आप एग्री हैं, क्या vivek bindra जी की बात यहां पकड़ी जाती है कि ये इन्होंने कुछ ना कुछ तो गलत किया इसीलिए इन्होंने टांग अड़ाई। नाम तो नहीं लिया था, सिर्फ कुछ कमेंट वाले लोग ऐसे थे जिन्होंने sandeep maheshwari जी के उस वीडियो के नीचे कमेंट किए थे कि vivek bindra जी ने ऐसा किया है, तो ऐसा उन्हें लगा विवेक जी को कि हमारे बारे में बात हो रही, जबकि ऐसा कुछ पूरी वीडियो आप देख सकते हैं, उसमें ऐसा कुछ भी नहीं बताया। पहली बात। दूसरी बात यह कि जब विवेक जी ने इनका रिप्लाई किया संदीप जी का, तो उन्होंने यह बताया कि संदीप जी जो वीडियो बनाते हैं उस पर व्यूज नहीं आ रहे थे। क्या नहीं आ रहे थे? व्यूज नहीं आ रहे थे, तो उन्होंने इसलिए क्या किया है, मुझे उठा लिया, मेरा टॉपिक ले लिया और ये स्कैम बता दिया मेरे बिजनेस को, ठीक है। तो एक बात बताइए, क्या आप यूट्यूब पे काम करते हैं, यूट्यूब वगैरह पे, ठीक है, तो क्या आप पैसे के लिए काम नहीं करते? आप व्यूज के लिए काम नहीं करते? बताइए vivek bindra जी, क्या आप व्यूज के लिए काम नहीं करते हैं? और अगर आप भी व्यूज के लिए काम करते हैं, क्योंकि आप भी यूट्यूब से ही फेमस हुए हैं, ठीक है, और आप तो मैं मान भी लूं कि आपने तो यूट्यूब से बहुत पैसा कमाया भी होगा मोनेटाइजेशन करके, संदीप जी ने तो अभी तक चैनल को मोनेटाइज भी नहीं किया है। अब करें, और बहुत से लोग कह रहे हैं, अब एक वीडियो आई है, उन्होंने बताया कि मैं अपने चैनल को मोनेटाइज करूंगा अगर, क्योंकि मुझे एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनानी है जो इन स्कैम्स को रोके, उसमें जो पैसा लगेगा वो मैं मोनेटाइजेशन से लगाऊंगा। तो ऑब्वियस सी बात है, बुरी वाली बात क्या है, मेरी वीडियोस हैं, मैं मोनेटाइज कर रहा हूं, मैं मेहनत करता हूं, मुझे पैसा मिलेगा, सही बात है। बहुत से लोग तो इस पर भी कमेंट करेंगे कि अब इन्होंने मोनेटाइजेशन के लिए ये सब viral हुए हैं, तो बिल्कुल कमाएगा बंदा भाई, पैसा मेहनत कर रहा है, आज भी दस पंद्रह साल से मेहनत कर रहा है यूट्यूब पे, और वो मोनेटाइज करे भी अपना चैनल, तो कोई बुरी बात है नहीं। सब पैसा कमाना चाहते हो, तुम भी पैसा कमा के यहाँ फेमस हुए हो, ठीक है। और बहुत से लोग यहां से बहुत सारे सूत्रों से पता चला है, ऐसी न्यूज से पता चला है और बहुत सारे फैक्ट से पता चला है कि जो अपने नाम के आगे डॉक्टर लगाते हैं ना, इवन इनके पास कोई डॉक्टर वाली डिग्री नहीं है। तो डॉक्टर ना दो तरीके से लग सकता है, एक कब, जब आप रियल में डॉक्टर हो, डॉक्टर मतलब जो आप किसी भी एमबीबीएस डॉक्टर टाइप के आप हो सकते हो, ठीक है। चलिए, तो एक तो आप कोई क्रैक एग्जाम करके या आप इस फील्ड से हो, डॉक्टर वाले फील्ड से हो, तब उसमें भी आप डॉक्टर का नाम लग सकता है आपके नाम के आगे, ठीक है। दूसरा, अगर आप किसी सब्जेक्ट में पीएचडी करते हो, क्या करते हो, पीएचडी, तो आपको डॉक्टर ऑफ फिलोसफी इसका फुल फॉर्म होता है पीएचडी का, तो आपके नाम के आगे पीएचडी मतलब डॉक्टर लग सकता है। तो डॉक्टर vivek bindra, जबकि ये पता चला है कि इनके पास ना तो कोई पीएचडी डिग्री है और ना ही कोई एमबीबीएस डिग्री है, ना इन्होंने कोई एमबीए किया है, ठीक है। इन्होंने किया क्या है, इन्होंने श्रीलंका से डॉक्टर की डिग्री ली है। कहां से? श्रीलंका से, जो कि हमारा पड़ोसी थे, ठीक है। तो ऐसा लोग बता रहे हैं कि इन्होंने एक फेक डिग्री ली है, डॉक्टर नाम सिर्फ इन्होंने अपनी तरफ से लगाया, ऐसा कुछ इनके पास एक्सपीरियंस नहीं है डॉक्टरों वाला, ना तो किसी सब्जेक्ट में फिलोसफर हैं, ना उस किसी सब्जेक्ट के लेक्चरर हैं, और ना कुछ ऐसा बिजनेस से ये बहुत बड़ा जानते हैं जिनके, जिनके आगे इनका नाम इन्होंने डॉक्टर लगा लिया, ठीक है। तो इन सारी चीजों से जो मैं बता रहा हूं कि आप भी यूट्यूब से बने वो भी यूट्यूब से बने, ठीक है, लेकिन जो फैक्ट है वो आपको देखना पड़ेगा। देखिए, अगर आपकी वीडियो चली है, अगर ये वीडियो चली है, ठीक है, और अगर, अगर आपका बड़ा बिजनेस सही है तो आपको तो फर्क ही नहीं पड़ता, आपका बड़ा बिजनेस आपके साथ काम करता रहेगा, जो वर्कर आपके हैं वो लगे हुए हैं, एक, एक लाख जो भी लोग हैं आपके साथ लगे रहेंगे, काम करते रहेंगे। लेकिन अगर आपने फेक किया है, फ्रॉड किया है, अगर आप स्कैम करते हैं, तो हो सकता है कि आपके जो एक लाख लोग, लोग जुड़े हुए थे ना, इन पर बहुत बुरा बैड इफेक्ट पड़ता है, इस चीज़ का पड़ सकता है, और हो सकता है वो आपकी कंपनी को ज्वाइन ना करें, और अगर ज्वाइन कर रखा है तो हो सकता है आपके ऊपर एक लीगल एक्शन लिया जाए सभी, ठीक है। तो हो सकता है आपको प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़े। क्यों? क्योंकि अगर आप गलत करेंगे तो गलत पाएंगे भी, कहते हैं जैसा बोओगे वैसा पाओ, ठीक है। मैं किसी को टारगेट नहीं करना चाहता, लेकिन जो स्कैम है उसको मैं कभी भी सपोर्ट नहीं करता और ना करना चाहिए। हर भारतीय का ये, हर भारतीय का क्या है, एक कर्तव्य है कि वो लॉ के अकॉर्डिंग काम करे, कभी किसी के साथ गलत ना करे। अगर कोई किसी के साथ स्कैम करता है तो उसके प्रति लीगल एक्शन लिया जाए, और उसके प्रति अगर आप पिटीशन फाइल करना चाहते हैं बिल्कुल कीजिए, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर किसी बंदे ने आपकी वजह से सुसाइड किया है तो उससे बड़ा गुनाह कुछ नहीं हो सकता। तो फिर आपको जो भी स्कैम करता है उसको सजा मिलनी ही मिलनी चाहिए। कोई आपको पचास रुपए की चीज आपको पचास हजार में बेच रहा है, स्कैम है, ठीक है। और मैंने बताया कि एग्रीमेंट ये भी लिखा है, गवर्नमेंट ने भी लिखा रखा है कि अगर आप एग्रीमेंट भी करवा लेते हैं, साइन भी करवा लेते हैं कि आप कंपनी छो-, नहीं छोड़ेंगे, और लॉ में लिखा हुआ है कि अगर आपके साथ स्कैम हुआ है और आपको प्रॉफिट नहीं हो रहा है, आपके साथ स्कैम किया गया है, तो एग्रीमेंट भी वेरीफाइड नहीं माने जाएंगे, वैलिड नहीं माने जाएंगे। समझ आएगी नहीं? तो अब आप लोग मुझे बताइए कमेंट में जाकर कि संदीप जी सही हैं या vivek bindra जी।
ठीक है, मैं किसी के खिलाफ नहीं बोलना चाहता था, पर जो गलत है सिर्फ मैंने वो आपके सामने दिखाया है। ठीक है, व्यूज से फर्क नहीं पड़ता किसी की वीडियो पर 2 लाख आ रहे हैं कि 10 लाख आ रहे हैं। sandeep maheshwari जी के अगर वीडियो से अगर उन्हें व्यूज से अगर लेना देना होता तो रियल में वो आज तक चैनल मोनेटाइज कर चुके होते। वो सिर्फ क्योंकि लोग डिस्टर्ब ना हो बिल्कुल भी, उन्होंने अभी तक चैनल भी अपना मोनेटाइज नहीं किया। सोचिए इससे अच्छा इंसान और कौन हो सकता है। ठीक है, सिर्फ पैसा कमाना उनके लिए बड़ी बात नहीं है, बड़ी बात यह है कि आपकी वीडियो से अगर कोई मोटिवेट हो रहा है तो उसे बीच में डिस्टर्बेंस नहीं हो, ये बहुत बड़ी बात है। ऐसे लोग बहुत कम देखने को मिलते हैं आज के इस मॉडर्न टाइम में और आज के इस पैसे की दुनिया में और भागती हुई दुनिया में। वो आज भी अपना चैनल मोनेटाइज नहीं करते और अभी तक किया नहीं है, और करेंगे भी तो अच्छी बात है, हम सब उनको सपोर्ट करेंगे, कोई भी उनके साथ या उनके खिलाफ नहीं, उनके साथ खड़े होंगे सभी लोग। ठीक है, तो आप लोग मुझे कमेंट में बताइए कि कौन सही है और कौन गलत है। अब आपका मैंने सब कुछ डिटेल में बता दिया, क्या बात थी, क्या एक्सप्लेनेशन है, क्या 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 मैटर था, सब कुछ मैंने आपको डिटेल में बता दिया है। ठीक है, और अभी एक न्यूज़ सुनने में भी आई थी, वीडियो में बताया, उन्होंने वीडियो में बताया था कि हम एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन बनाने वाले हैं जो इस स्कैम के खिलाफ, चाहे नेटवर्क मार्केटिंग हो, चाहे एमएलएम हो, चाहे जितनी भी थाउजेंड्स ऑफ कंपनी हो जो इस तरीके के फ्रॉड करती हैं, स्कैम करती हैं, ठीक है, और अगर उनके खिलाफ एक्शन लिया जाए तो एक ऑर्गेनाइजेशन बनाएंगे हम जो इन स्कैम्स को रोकेगी, उनके प्रति एक लीगल एक्शन लेंगी, FIR दर्ज करवाएंगी, क्योंकि पुलिस वाले भी नहीं सुनते, बहुत सी जगह नहीं सुनवाई होती है, क्यों पता ही नहीं चलता है, पता चलता भी तो केस रफा दफा हो जाता है पैसे वैसे देके। ठीक है, तो मैं वही कहना चाह रहा हूं क्या कि आप, मैं ये नहीं कह रहा कि हमारे यहाँ पुलिस खराब है, उन तक केस पहुंचता ही नहीं है, और पहुंचता भी है तो वो अलग तरीके से पहुंचता है। बहुत से लोगों के खिलाफ एक्शन लिए भी गए हैं हमारी गवर्नमेंट के द्वारा, पुलिस के द्वारा बहुत लिए गए हैं। ठीक है, अच्छे तरीके से वर्क करती है, बहुत से लोग जेल में भी हैं ऐसी कंपनीज के। ठीक है, बट हर कोई जो भी स्कैम कर रहा है उसके खिलाफ एक्शन लिया जाना चाहिए। ठीक है, तो ये सारी जो स्कैम है इनको रोकने के लिए, चाहे इसे आप स्कैम कहिए या फिर आप धोखाधड़ी, वही है। ठीक है, अगर आपसे कोई फिफ्टी थाउजेंड मांग रहा है आप बिल्कुल मत दीजिए, ठीक, क्योंकि सिखाने वाला आपको यूट्यूब पर भी आपको बहुत सारी नॉलेज मिल जाएगी, बहुत सी ऐसी नॉलेज पड़ी यूट्यूब पर जो शायद अभी आप जानते भी ना हो। ठीक है, तो मेरे हिसाब से और आपके हिसाब से कौन सही है वो आप कमेंट में बताइएगा। मेरे हिसाब से मैं बता चुका हूं, अब आपकी बारी है, तो कमेंट बॉक्स भर दीजिए और बता दीजिए कि कौन सही है और कौन गलत है। ठीक है, चलिए thank you so much बेटा, आप सभी को मिलते हैं अगली वीडियो में। और हाँ, तो ये तो बात थी आज संदीप जी की और vivek bindra जी की। तो मैं क्लास ट्वेल्थ वालों को, जो बोर्ड्स के बच्चे हैं, उनको बताना चाहूंगा कि आपके बोर्ड्स के एग्जाम आ गए हैं, तो सभी लोगों को मैं प्रोवाइड करवा रहा हूँ फिजिक्स का मटेरियल, मैथ्स का और साइंस का टेंथ क्लास को। ठीक है, इलेवन ट्वेल्थ को जो बोर्ड्स के बच्चे हैं ट्वेल्थ वाले, उनको फिजिक्स का मटेरियल प्रोवाइड करवा रहा हूँ, तो जरूर हमारी वीडियो को देखिएगा। मैं जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में पिन कर दूंगा। ठीक है, चलिए thank you so much आप सभी को जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि किसी के भी साथ ऐसा दोबारा स्कैम ना हो और वो पहले से ही अवेयर रहे। चाहे फिर वो, मैंने बता दिया कि कंपनी को फायदा होता है ना कि किसी एम्प्लॉय को। अगर एम्प्लॉय को, एम्प्लॉय को फायदा हो रहा है तो वो सिर्फ उसके काम से होगा और वो दूसरों को धोखा देके और दूसरों के साथ स्कैम करके होगा। समझ आया कि नहीं? चलिए thank you so much आप सभी को।